यह विए प्रबम को स्लोल करते हैं क्या कहते है the sum of square of 3 consecutive positive number is 365 the sum of the number is क्या कह रहा है कि 3 consecutive positive number है फर एंपल x, y और z उनके square उनके x square plus y square plus z square वो उसकी value क्या थी है 365 आती है हमसे question में क्या पूछ रहा है कि x plus y plus z की value find out करके बताई क्या होगी हम यहां पर देख पा रहे है कि इनके square का sum 300 की उपर है it means कि जो minimum value होनी चाहिए x, y, z की वो 10 या 10 से बड़ी होनी चाहिए ठीक है तभी 365 आएगा और यह y हम चेक करते है x की जगह पे अगर हम 10 माल ले y की जगह पे हमने 11 माल लिया और z की जगह पे अगर हम 12 माल ले तो हम इस values के साथ चेक करते हैं कि क्या है यह condition जो है x square plus y square plus z square इसक्वार इसक्वार की फूल्फिल करती है कि नहीं आप यहां पे जब इस equation में x की value y की value और z की value रखेंगे तो 10 square plus 11 square plus 12 square that is 100 plus 121 plus 144 यह होता है और इनको जब तीनों को add करेंगे तो आपको 365 में लेगा it means कि x की value जो हमने let की थी वो same है जो original value x, y और z की थी अब हमसे question में क्या पूछा है यह x plus y plus z की value find out कीजिए means 10 plus 11 plus 12 इनको हमें add करना है that turn out to be 33 option b, option 2, 33 इस question का सही answer है